आपके साथ साथ बाकी सभी मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे बाकी सभी व्यूअर्स जो मुझे सुन रहे हैं, जो मुझे देख रहे हैं, उनको एक प्रश्न पूछना चाहूँगी। प्लीज़ इसका जवाब ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख करके दीजिएगा। आपकी पत्नी अक्सर बिना बात में, बिना किसी वजह के, बिना किसी ठोस सबूत के नाराज़ होकर के अपने मायके में चली जाती हैं और सिर्फ बात इतनी सी होती है कि जो उन्होंने कहा, जो उन्होंने मांगा, वो उनका जो जिद थी वो आपने पूरी नहीं की। मेरे एक सब्सक्राइबर सक्सेस टॉक ने मुझसे एक सवाल पूछा है लिख करके, मैम मैं देहरादून से हूँ, आपके वीडियो देखता रहता हूँ, अभी मेरा और वाइफ का 125 सीआरपीसी का मुकदमा चल रहा है, अगले महीने मैं divorce का केस डालना चाहता हूँ, ग्राउंड होगा adultry और cruelty. और यहीं पर सक्सेस टॉक ने मुझसे सवाल पूछा, if adultery proof नहीं हुई तो क्या मानहानि का मुकदमा होगा मुझ पर? जी हाँ, आप सभी ने बिल्कुल ठीक समझा। आप सभी के पास अक्सर सबूत हुआ करते हैं या कुछ के पास सबूत नहीं भी हुआ करते हैं, लेकिन आपको ये पक्का यकीन होता है कि आपकी पत्नी adultry यानी पर पुरुष के साथ संबंधों में रहती है, तो क्या इस बिना पर तलाक का केस किया जाना चाहिए या चुपचाप डर के बैठ जाना चाहिए कि अगर साबित नहीं हो पाया तो क्या होगा? आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ इन्हीं सब छोटे-छोटे बिंदुओं पर चर्चा करने वाली हूँ। मैं एडवोकेट मोहिनी मोना आप सभी का पुनः स्वागत करती हूँ और आप सभी देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Mohini Mona advocate. अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के Legal इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अब देखिए, जिस तरह से सक्सेस टॉक ने बहुत ही ठोस तरह से लिखा है कि उनकी पत्नी ने जबकि देहरादून में 125 सीआरपीसी यानी खर्चे का केस उन पर किया हुआ है और उनके पास सबूत भी हैं कि उनकी पत्नी adultry यानी पर पुरुष के साथ संबंधों में और cruelty यानी कि क्रूरता के ग्राउंड्स उन पर हैं, उनके पास हैं। मतलब पत्नी कहीं ना कहीं अपने पति को मानसिक और शारीरिक क्रूरता पहुंचा रही है और इस बिना पर तलाक क्यों नहीं मिलना चाहिए? ज़रूर मिलना चाहिए।
यहाँ मैं सक्सेस टॉक आपके साथ साथ बाकी सभी मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे बाकी सभी व्यूअर्स जो मुझे सुन रहे हैं, जो मुझे देख रहे हैं, उनको एक प्रश्न पूछना चाहूँगी। प्लीज़ इसका जवाब ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख करके दीजिएगा। आपकी पत्नी अक्सर बिना बात में, बिना किसी वजह के, बिना किसी ठोस सबूत के नाराज़ होकर के अपने मायके में चली जाती हैं और सिर्फ बात इतनी सी होती है कि जो उन्होंने कहा, जो उन्होंने मांगा, वो उनका जो जिद थी वो आपने पूरी नहीं की। वो शुरुआत में तो जाती हैं सिर्फ नाराज़ होकर के, लेकिन बाद में ट्यूटरिंग जब उनकी की जाती है तो आपके पास एक पर्चा आता है घरेलू हिंसा का या 498A, 406 इत्यादि के केसों का। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे केस हुआ करते हैं जो कि पूरा का पूरा एक पैकेज हुआ करता है। वो पैकेज की बौछारें आप पर कभी-कभी धीरे-धीरे पड़ने लगती हैं और आखिरकार लास्ट में इतनी बारिश होती है आपके ऊपर कि आप उसकी हर मांग को मानने के लिए घुटने भी टेकते हैं, आप उसकी हर जिद पूरी करने के लिए उसकी मन माफिक उसको पैसा दे करके आप अपना केस सेटल भी करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं आप? क्या वो पत्नियां, ध्यान रखिएगा, मैं उनकी, उन पत्नियों की बात कर रही हूँ जो झूठा केस करती हैं, उनकी नहीं जो बेचारी आज भी सताई हुई हैं, आज भी परेशान हैं और एक-एक दाने के लिए मोहताज हैं, उनको नहीं कह रही हूँ मैं। मैं उनकी बात कर रही हूँ कि वो पत्नियाँ जो झूठा केस करती हैं अपने जिद को मनवाने के लिए, अपनी मांग को मनवाने के लिए, और बिना किसी सबूत के, बिना किसी गवाह के वो इतने बड़े-बड़े लांछन आप पर लगा दिया करती हैं। क्या कभी वो ये सोचती हैं कि वो जो कहानी मनगढ़ंत लिख रही हैं, जो मनगढ़ंत लांछन आप पर और आपके परिवार के सदस्यों पर लगाए जा रहे हैं, क्या वो इसको साबित कर पाएंगी? क्या वो ये बात सोचती हैं? और अगर किसी ने उनको समझाने की कोशिश भी की, उनको बताने की कोशिश भी की, तो भी वो रुकने वाली नहीं है, क्योंकि वो सारी बातें सुन लेंगी, सारी बातें समझ लेंगी, लेकिन अंत में यही कहेंगी कि उनको ये केस करना है। तो यहाँ मैं आप सभी सब्सक्राइबर्स, मेल सब्सक्राइबर्स से एक सवाल पूछ रही हूँ कि अगर आपकी पत्नियाँ झूठा केस करते हुए एक बार भी नहीं डरती, एक बार भी नहीं सोचती कि वो साबित कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, लेकिन वो केस करती ज़रूर हैं, मुझे कमेंट में लिख करके बताइएगा क्या ऐसा ही आपके केस में नहीं हुआ क्या? और वहीं दूसरी तरफ सक्सेस टॉक साहब, आपने जिस अंदाज में बताया है कि आपके पास आपकी पत्नी के विरुद्ध, उसके व्यभिचार के विरुद्ध भी, उसकी क्रूरता के विरुद्ध भी, दोनों ही चीज़ों के विरुद्ध आपके पास सबूत हैं और उसके बावजूद भी अब आपसे ये सोच रहे हैं कि अभी आप केस नहीं दर्ज करेंगे, बल्कि अभी एक महीने बाद आप केस दर्ज करेंगे। क्यों भाई? किसी पंडित जी के पास गए थे, मुहूर्त निकलवाया है, हवन करवाया है और पंडित जी ने कहा है कि एक महीने के बाद आपने केस दायर किया तो आप ज़रूर जीत जाओगे। इन चक्करों में प्लीज़ ना रहें। अगर आपके पास सबूत हैं, और मैं तो कहती हूँ अगर नहीं भी हैं, यहाँ मैं एक और सवाल आप लोगों से पूछना चाहूँगी। जब आपकी पत्नी केस करती हैं और वो बेडरूम सीन्स के बारे में बताती हैं कि उस बंद कमरे के अंदर, उस चार दीवारी के अंदर पति ने इस तरह से, इस इस तरह से उन पर अत्याचार किया, तो क्या उनके पास कोई सबूत होता है? लेकिन उसके बावजूद भी वो केस करती हैं। आप सक्सेस टॉक साहब बिल्कुल भी ना डरें, बिल्कुल भी ना घबराएं और आप ये बात मान करके चलें, attack is the best defence. अगर आप अटैक करेंगे तो आप वाकई में बच भी जाएंगे और अगर आप सिर्फ अपना बचाव करते रह गए तो आप नहीं बचने वाले। आप सिर्फ डर डर के घिघियाँ बंद करके और आप पूरी ज़िंदगी आप निकाल देंगे। लेकिन आप स्टैम्प पेपर पर लिख लीजिएगा कि आपके केस में जो आप चाहते हैं, जो आप साबित करना चाहते हैं, वो आपके पास सारे सबूत होते हुए भी, आपके पास सारे गवाह होने के बावजूद भी आप उसको साबित नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो जो डर है वो यहाँ पर हावी हो जाता है और डर हावी होने के बाद ना तो आप सही तरह से केस कर पाते हैं कोर्ट में और ना जिस समय पर आपके साथ सवाल जवाब यानी कि क्रॉस एग्जामिनेशन होता है आपकी पत्नी के वकील के द्वारा, वहाँ पर भी आप डर के मारे उल्टा पुल्टा जवाब दे बैठते हैं और वहीं पर आप अपने जिसे कहते हैं ना हारने की तरफ एक एक कदम बढ़ाने लगते हैं। तो सक्सेस टॉक साहब, आपको भी और आपके साथ साथ बाकी जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सबको ये बात मैं बताना ज़रूर चाहूँगी कि बहुत बार हमारे पास cruelty इस तरह की होती है, चाहे आप पति हैं तो भी या अगर आप पत्नी हैं तो भी, अगर आपके पति आपके ऊपर cruelty कर रहे हैं या आपकी पत्नी आपके ऊपर cruelty कर रही है तो उसका सबूत कई बार नहीं होता, क्योंकि जब वो गाली गलौच दे रही हैं तो आपके पास कोई सबूत नहीं हुआ करता। लेकिन यहाँ पर जब आपका केस आगे चलेगा तो उससे पहले जो आपने क्रिमिनल कंप्लेंट्स लिखवाई होंगी पुलिस स्टेशन में, आपने जो सौ नंबर पर फ़ोन किया होगा, आपने जो लिखित में कंप्लेंट्स दी होंगी, आपने थाने में एसीपी साहब के साथ या आपने और किसी भी संस्था के सामने ये सब जो आपकी पत्नी ने आपके साथ गलत आचरण रखा है, उसकी अगर आपके पास स्टैंप लगी हुई कॉपीज़ हैं इसी तरह से आपने अगर समय रहते अपने परिवार के सदस्यों को अपनी पत्नी के गलत आचरण के बारे में बताया था, आपने अपने रिश्तेदारों में ये बात बताई थी कि किस तरह से सक्सेस टॉक साहब आपकी पत्नी आपके साथ गलत व्यवहार करती हैं, आपने अपने हितैषियों के साथ ज़रूर ये बात का अगर वर्णन किया हुआ था तो आप ज़रूर ये केस फ़ाइल करें, ज़रूर ये केस दर्ज करें, क्योंकि अगर आपका ये विश्वास है और आपके पास ये सबूत है, अपने आपने अपनी आंखों से ये बात देखी हुई है, तो आप देरी ना करें, आप अपनी पत्नी के खिलाफ adultry और cruelty के ग्राउंड पर ज़रूर केस दायर करें। बहुत सारी चीज़ों के सबूत आपके पास हो सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जिनके आपके पास सबूत नहीं भी होंगे, लेकिन उसमें भी आपके गवाह होंगे जो उन बातों को दोहराएंगे, उन बातों को बताएंगे कि किस किस तरह से आपके साथ आपकी पत्नी ने गलत व्यवहार, गलत आचरण रखा। और इसके अलावा जब आपका क्रॉस एग्जामिनेशन होगा तो आपको, क्योंकि एक एक बात सच सच आपने लिखी है, आपको एक एक बात याद है, आप हर एक सवाल जवाब में जो आप जवाब देते हैं ना, उस जवाब के ज़रिए सबूत अपने आप बन जाया करते हैं, क्योंकि आप क्रॉस के टाइम पर वो बातें अपने मुख से निकाल ली आपने, आपने वो बातें अपने मुख से कह दी जिनके आपके पास कोई सबूत भी नहीं था, और इस बिना पर आपको जीतने से कोई भी नहीं बचा सकता। लेकिन हाँ, अगर आपके पास कोई सबूत नहीं है, आप सिर्फ हवा में बारिश कर रहे हैं, हवा में गोलियां छोड़ रहे हैं कि आपकी पत्नी के ऊपर तलाक के लिए cruelty और adultry से बढ़िया कोई ग्राउंड नहीं हो सकता, आप झूठा मूठा केस कर रहे हैं, फिर आपको कोई नहीं बचा पाएगा, क्योंकि ना तो आपके पास किसी चीज़ का सबूत होगा और ना क्रॉस एग्जामिनेशन में आप किसी बात को साबित कर पाएंगे, बल्कि हो सकता है कि केस उल्टा पड़ जाए। तो सक्सेस टॉक साहब, जिस तरह से आपने एक सवाल दागा है कि आप तलाक दायर करना चाहते हैं अपनी पत्नी के खिलाफ जो adultry और cruelty में लिप्त है आपके विरुद्ध, तो यकीन मानिएगा आप अपना केस ज़रूर जीतेंगे अगर आपने डर को निकाल करके साइड में कर दिया। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को आज के वीडियो के माध्यम से सक्सेस टॉक आपको भी और बाकी सभी को भी ये भली भांति पता चल गया होगा कि अगर आपके पास पुख्ता सबूत है या आपको पूरा यकीन है, आपने अपनी आंखों से अपनी पत्नी को किसी और पुरुष के साथ गलत संबंधों में गलत प्रक्रिया करते हुए देखा है और साथ ही वो आपके साथ, आपके परिवार के साथ बात-बात पर cruelty करती है, चाहे वो मानसिक हो, चाहे वो शारीरिक हो या चाहे वो भावनात्मक cruelty ही क्यों ना हो, तो आपको अपना केस जीतने से कोई भी नहीं बचा सकता। और ये हो ही नहीं सकता कि अगर आपकी पत्नी adultry में है तो आप उसको साबित ना कर पाए, क्योंकि आप अपनी गवाही के टाइम पर ज़रूर ये बात साबित कर पाएंगे और आपकी पत्नी जो कि सच में cruelty में लिप्त है वो केस को छोड़ करके भागती हुई नज़र आएगी। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इस तरह के Legal इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.